अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल। आज आपके साथ एक बहुत ही अच्छी और इजी रेसिपी शेयर करेंगे जो बहुत ही बनने में आसान है। ख़ास करके जो स्टूडेंट रहते हैं उनके लिए बेहद इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि बहुत मन करता है चिकन खाने का मगर बन नहीं पाता। ये घर की ही चीज़ों से बना है और बहुत ही इजी तरीके से इसको बनाना बिल्कुल आसान है। तो आइए चलते हैं हम लोग चिकन करी की रेसिपी बनाने, जो बहुत ही इजी तरीके से हम बनाएंगे और बहुत ही टेस्टी बनने वाली है। इसके लिए हमने 1 kg चिकन ले लिया है, जिसको अच्छे से हमने साफ़ कर लिया है पानी से। और हम ये स्पेशल चीज़ बनाएंगे कुकर में। आपने भगोने में तो बनाया होगा, कढ़ाई में भी बनाया होगा, मगर चिकन कुकर में बनाने से बहुत ही जल्दी बनता है और बिल्कुल अलग रेसिपी है, बहुत ही फास्ट बनने वाली। तो हमने सारे चिकन को कुकर में ऐड कर दिया है। अब कुकर में सारे मसाले ऐड करेंगे। देखिए हमने कुकर में अच्छे से सारे चिकन को डाल दिया है। तो कुकर में सबसे पहले हम प्याज ऐड करेंगे। हमने प्याज को रफली चॉप करना है, बारीक करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये अपने आप ही पूरा गल जाएगा। तो हमने रफली चॉप प्याज हमने ऐड कर दी है। हमने यहाँ 2 प्याजें ऐड करी है और हमने एक टमाटर लिया है, जिसको अच्छे से हम इसको भी रफली चॉप कर लेंगे और कट करके इसमें ऐड कर देंगे। बहुत ही जल्दी बनने वाली रेसिपी है, बहुत ही फास्ट। जब भी मेहमान आए या स्टूडेंट हो, कोई भी हो, इसको एक बार बना के ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही जल्दी बनती है। तो हम कुछ खड़े गरम मसाले ऐड करेंगे। तेज़पत्ता लिया है, काली मिर्च लिए 10 से 15, हरी इलायची, लौंग 4 से 5 और एक बड़ी इलायची। इन खड़े गरम मसालों को इसमें ऐड कर देंगे। अदरक लहसुन का टुकड़ा लिया है हमने। देखिए लहसुन हमने 20 से 25 लिए हैं और अदरक का 3 से 4 टुकड़ा लिया है, एक एक इंच का, और सौंफ ली है 1 टेबल स्पून। इसका हम एक मिक्सर जार में बारीक पेस्ट बनाएंगे। देखिए हमने बारीक पेस्ट बना लिया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे। हमने हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर लिया है, 1 टेबल स्पून हमने धनिया पाउडर लिया है, नमक हमने 2 टेबल स्पून के करीब लिया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। हाफ टी स्पून हमने लाल मिर्च पाउडर लिया है। हाफ टी स्पून हमने गरम मसाला पाउडर लिया है, जो होममेड गरम मसाला है। हाफ कप हमने मस्टर्ड ऑयल लिया है। आप Refined Oil का भी यूज़ कर सकते हैं या अदर और भी कोई आपको जो पसंद हो ऑयल, उसका यूज़ कर सकते हैं। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे कुकर में। जितनी भी चीज़ें हमने डाली बहुत ही आसान तरीके से घर में हमेशा आपको मिल जाएगी, बिल्कुल भी बाहर की चीज़ें हमने यूज़ नहीं की है। आप इसको अच्छे से मिक्स करते हुए चला लें।
अब हम कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और सिर्फ एक सीटी लगाएंगे, ज़्यादा सीटियाँ नहीं लगानी, सिर्फ एक सीटी लगानी है हमें। देखिए हमारी एक सीटी लग चुकी है। अब हम कुकर का ढक्कन खोल के देखते हैं। देखिए इसमें पानी हो चुका है क्योंकि हमने प्याज, टमाटर सारी चीज़ें ऐड करी थी। अब इस पानी को हम फ्लेम, गैस की फ्लेम पे, फुल फ्लेम पे हम इसको भून लेंगे और इसको बीच-बीच में चलाते रहेंगे। देखिए तीन से चार मिनट हो चुके हैं, अच्छे से थोड़ा-थोड़ा पानी कम हो चुका है। अभी हमें और पानी कम करना है। फुल फ्लेम पर ही इसको भूनें। बीच में हरी मिर्च ऐड करेंगे, बीच में चीरा लगा के। अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी पसंद है तो आप और भी यूज़ कर सकते हैं। हमने तीन से चार ही हरी मिर्च यूज़ करी है। वन टीस्पून हमने कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करी है, जिससे कलर बहुत ही अच्छा आता है। तो अगर आपके पास हो तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। इन सबको अच्छे से डालकर इसको पाँच से दस मिनट तक पकाएंगे ऐसे ही। देखिए फुल फ्लेम पे भूनने पर तेल ऊपर आ चुका है और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है चिकन करी से। इसको अच्छे से दस से पंद्रह मिनट आप भूनेंगे तो सारा पानी बिल्कुल सूख जाएगा और बिल्कुल तेल ऊपर आ जाएगा और मसाले भी बहुत अच्छे से भून जाएंगे। देखिए बहुत ही अच्छा तेल ऊपर आ चुका है और बहुत ही अच्छी करी दिख रही है हमारी। अब इसमें हम एक कप के करीब पानी ऐड करेंगे। आप चाहे तो और कम भी पानी यूज़ कर सकते हैं। और इसको मिक्स करते हुए चला लेंगे दो से तीन मिनट। करी हमारी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। देखिए बहुत ही अच्छी कलर आ रहा है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। तो चलिए इसको निकाल लेते हैं। देखने में हमारी करी बहुत ही टेस्टी है, खाने में उससे भी कहीं ज़्यादा और बिल्कुल आसान तरीक़ों से हमने बनाई है। तो देखिए कितनी अच्छी दिख रही है हमारी चिकन करी। बहुत ही इजी तरीके से हमने बनाई है, बिल्कुल घर के मसालों में और बहुत ही आसान। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। बहुत ही इजी रेसिपी है और बहुत ही फास्ट बनने वाली है। जब भी मेहमान आए या स्टूडेंट को कभी भी मन करिए खाने का तो झटपट बना सकते हैं। बहुत ही आसानी से बनने वाली है। इसकी करी बहुत ही अच्छी बनी है क्योंकि हमने बहुत अच्छे से हमने इसको मसालों को अच्छे से भून लिया था दस से पंद्रह मिनट तक। तो आप भी जब बनाइएगा तो अच्छे से मसालों को भून लीजिएगा, जिससे बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी। और जब तेल ऊपर आ जाए तभी गैस की फ्लेम को ऑफ करिएगा। बहुत ही अच्छा बन के तैयार होता है हमारा चिकन करी। अब हम हरी धनिया से इसको ऊपर से गार्निश कर देंगे। देखिए हमारी रेसिपी बिल्कुल रेडी है, बहुत ही टेस्टी लुक के साथ और बहुत ही अच्छे फ्लेवर के साथ।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करिएगा और अपने फ्रेंड सर्कल में इसको शेयर करिएगा ताकि बहुत ही आसान रेसिपी सबके साथ पहुंच जाए और अच्छे से इसको बना सकें। बहुत ही जल्दी बनने वाली रेसिपी है और बहुत ही इजी, तो इसको एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ शेयर ज़रूर करिएगा। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।